Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, एक और न्यू रीडिंग के साथ मैं आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? आई होप कि सभी अच्छे हैं, खुश हैं, अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो रीडिंग लेकर आई हूँ मैं, टॉपिक है, जानेंगे आपकी love लाइफ में नेक्स्ट क्या होने वाला है, what is coming next in your love life. ठीक है, love लाइफ में आगे क्या हो सकता है, क्या नेक्स्ट होने वाला है, ये हम जानेंगे। तो स्टार्ट करते हैं बिना देर करे और देख लेते हैं क्या आता है आप लोगों के लिए, क्या होने वाला है आपकी love लाइफ में next, what is going to happen next. चलिए देख लेते हैं। गाइज, ये general reading है तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो, so please keep an open mind. और ये रीडिंग टाइमलेस भी है, तो जब भी यहाँ तक आप पहुँचे आप देख सकते हैं, हो सकता है आपको कुछ ना कुछ मदद मिले। और कमेंट सेक्शन में जो नंबर दे रहे हैं वो मेरा नंबर नहीं है, तो प्लीज़ थोड़ा अलर्ट रहें। चलिए अब रीडिंग पर आते हैं। Chariot number seven, seven of cups, again number seven, magician, ten of pentacles, hermit, strength, six of pentacles, sorry six of swords है, knight of cups, death card, king of pentacles, five of wands का कार्ड भी है। ओके गाइज, मुझे लगता है सेपरेशन में हो अभी राइट now अपने पर्सन के साथ, और सेपरेशन जो आया है वो बीच बीच में टूटता भी है, लाइक कभी बात हो जाती है, कभी सेपरेशन आ जाता है, कुछ ऐसी सिचुएशन अभी दिख रही है। यहाँ पे ज़्यादा कार्ड्स मेजर अरकाना से हैं, तो यस आपकी लाइफ में आगे मेजर चेंजेस तो आने वाले हैं, ये तो यहाँ पर क्लियर दिख रहा है। आपकी love लाइफ में आप विक्ट्री अट्रैक्ट कर रहे हो, ऐसा लग रहा है जैसे आपके पर्सन ट्रैवल करके आपके पास आना चाहते हैं। अगर आप एक कनेक्शन में हो या किसी के साथ कनेक्शन फील करते हो तो यहाँ पर चांसेस हैं गाइस कि आपके पर्सन आप, आपको मिलने आए। आप डेट कर सकते हो इस पर्सन को नियर फ्यूचर में।
ये पर्सन खुद आपके लिए मैनिफेस्ट करते हुए दिख रहे हैं, आपको गाइड करते हुए दिख रहे हैं, लेकिन अभी कंफ्यूजन में भी है गाइस, कंफ्यूज तो है ये पर्सन। आपके पास तो काफ़ी स्ट्रेंथ है इस सिचुएशन में भी सर्वाइव करने के लिए, क्योंकि आपको पता है कि आपका रिकन्सिलिएशन होने वाला है बहुत जल्द, आपकी लाइफ में मेजर ट्रांसफॉर्मेशन आने वाला है, वेल्थ आने वाली है, पहली बात तो ये है। लेकिन लव लाइफ में आपको कमिटमेंट मिलने के भी चांसेस बहुत पास आ रहे हैं अब आपके। आपके डिवाइन मैस्कुलिन हैं अगर, या आप जिसके लिए भी पूछ रहे हो, अगर आपको बहुत अच्छी पॉजिटिव फीलिंग आ रही है इस पर्सन की तरफ से, तो आपको कमिटमेंट मिलने के चांसेस हैं, क्योंकि ये पर्सन जल्दी कोई स्टेप लेने वाले हैं। ये ऑलरेडी मैनिफेस्ट कर रहे हैं, जो भी इसने अपने माइंड में सोच लिया है, उस इन सारी चीज़ों को सच कराना है इस पर्सन को। इवन आप दोनों के बीच में नो कॉन्टैक्ट है तो ये पर्सन अभी रिग्रेट में है, ठीक है, उदास है, खुश तो नहीं है कि कुछ चीज़ है जो इसे बार बार आपकी तरफ ही खींचती है। ये आपसे दूर होने की कोशिश भी करी थी इसने, पर ये नहीं हो पाया आपसे दूर। इसको रिकन्सिलिएशन करना है। अभी ये थोड़े से कंफ्यूज्ड है इस रिकन्सिलिएशन को लेकर, लेकिन ये करेंगे क्योंकि मैनिफेस्ट कर रहे हैं, कॉन्टिन्यूसली इस कंफ्यूजन को दूर करने की कोशिश कर रहे हैं और आपके पास आने की कोशिश कर रहे हैं। आप दोनों के बीच में छोटे मोटे नोक झोंक होंगे पहले, एकदम से ये आपको प्रपोज नहीं करेंगे, पहले थोड़ा सा क्रिटिसाइज़ करेंगे, नोक झोंक होगी, देन ये अपने दिल की बातें आपको बताएंगे। पर ये आते हुए दिख रहे हैं मुझे, दो दो यहाँ पर एक्शन के कार्ड है, रिकन्सिलिएशन का कार्ड है। आप में से कुछ लोगों को सच में कमिटमेंट मिलने के चांसेस हैं, ऐसा मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ। अगर आप ट्रिपल फोर नंबर देखें, एंजल नंबर, तो येस, तो समझ लेना ये एक बहुत पॉजिटिव हिंट है आपके लिए कि कमिटमेंट आपको मिलेगा। सेवन नंबर अगर ऑफन दिखेगा तो फिर येस, इसका ये, ये, ये भी एक पॉजिटिव साइन होगा आपके लिए। तो आपकी लाइफ में चेंजेस आ रहे हैं गाइस, आपकी लव लाइफ इम्प्रूव होते हुए दिख, दिख रही है। थोड़ी सी कंफ्यूजन है यहाँ पर, और कुछ नहीं है ज़्यादा, कुछ खास बिगड़ी हुई बातें अभी नहीं है, बल्कि आपकी लव लाइफ ट्रैक पर आ रही है, ऐसा मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ। चीज़ें सही हो रही हैं आपकी लव लाइफ में। और देख लेती हूँ मैं आप और आपके लिए क्या आ रहा है। स्टार, आपकी बहुत बड़ी विश पूरी हो सकती है आगे जाकर। टू ऑफ कप्स, देखो मैंने कहा ना सिचुएशन ना बहुत हद तक ठीक हो रही है, सॉल्व हो रही है आपके लिए। कमिटमेंट मिलने के चांसेस दिख रहे हैं मुझे। मैंने कहा ना थोड़ी नोकझोंक होगी स्टार्टिंग में, जब ये पर्सन आपके पास आएंगे नोकझोंक हो सकती है, थोड़े आर्ग्यूमेंट हो सकते हैं, ठीक है, लेकिन आप फिक्र ना करना, क्योंकि मुझे जो दिख रहा है वो टू ऑफ कप्स जो एनर्जी है, देखो हर्मिट का कार्ड फिर से आ गया। इसको ना बहुत अकेलापन, बहुत ज़्यादा ना बेचैनी सी फील होगी और ये रोक नहीं पाएंगे आप अपने आप को, आपको कांटेक्ट कर लेंगे।
हाई प्रिस्टेस, आप ऑलरेडी टेलीपैथिकली कनेक्टेड हैं, पर ये बहुत स्पीड में आएंगे आपके पास, मुझे ऐसा दिख रहा है। जल्दी आ जाएंगे, मतलब नियर फ्यूचर में आ रहे हैं ये पर्सन, कांटेक्ट करेंगे आपको। मुझे लगता है इस पर्सन के ना इसके फादर के साथ कुछ इश्यूज भी हैं अभी राइट नाउ, ऐसा भी मैं देख रही हूँ। पर आपकी लव लाइफ में ना अब आपके पार्टनर का एक्शन होना है, आपका एक्शन नहीं होना, ये खुद आएंगे आपके पास। मुझे लग रहा है इसके पा-, इसके ना फादर जो है ना, इसके लाइफ में कुछ प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं। लाइक ये कुछ चाहते हैं और इसके पापा कुछ और कह रहे हैं, कुछ इस तरह की आर्ग्यूमेंट्स हो रहे हैं इस, इस पर्सन की लाइफ में। ओके, एम्परर एम, एम, एम्प्रेस का भी कार्ड है। देखो यहाँ कंपैटिबिलिटी तो आप दोनों के बीच में बिल्कुल है, हंड्रेड परसेंट है। तभी ये पर्सन हो सकता है अपनी प्रॉब्लम आपको बताएं। सेवन ऑफ कप्स, ये अपनी फैमिली की वजह से भी थोड़े कंफ्यूज्ड है गाइस, आ, इस, इस कनेक्शन में ना ये अपनी फैमिली की वजह से भी थोड़े से पजल्ड हो रहे हैं, कंफ्यूज्ड हो रहे हैं, क्योंकि फैमिली कुछ और कह रही है और उसके दिल में कुछ और है। इसीलिए ये शायद से रिग्रेट में है, बेचैन हो रहा है कि क्या करे क्या ना करें। लेकिन आपसे ये बहुत प्यार करते हैं। टू ऑफ कप्स का कार्ड है, ये क्लियर मुझे यहाँ बता रहा है कि ये पर्सन आप, आपसे प्यार करते हैं, आपको ये अपनी विश मानते हैं, खुशियाँ मानते हैं आपको अपनी। और हो सकता है लॉन्ग डिस्टेंस है, हो सकता है कास्ट इश्यूज भी है यहाँ पर। कास्ट इशू तो गाइस बिल्कुल दिख रही है, लेकिन कास्ट ही क्या करेगी जब इंसान प्यार करता है तो। तो मुझे लगता है इस पर्सन की फैमिली की तरफ से कुछ इश्यूज हो सकते हैं, इसी वजह से शायद से ना, अ, ये जो रिग्रेट की फीलिंग है ये कंटिन्यू रहेगी कुछ दिन तक, और कंफ्यूजन में रहेगा, रहेगा ये पर्सन, जो भी ये लड़का लड़की है, क्योंकि इसके पापा नहीं मान रहे हैं, मम्मी भी हो सकती हैं जो नहीं मान रही होंगी इस कनेक्शन के लिए। या फिर ऐसा हो सकता है कि ये पर्सन आप अपने घर में बता दें कि ये पर्सन आप, आपसे प्यार करते हैं और इसके पेरेंट्स अगेंस्ट हो जाएं इसके। ये सिचुएशन भी एक होते हुए दिख रही है, लेकिन इसके दिल में तो आपके लिए प्यार है, नो डाउट। ये पर्सन तो आपसे प्यार करते हैं, इसके दिल में फीलिंग्स हैं आपके लिए, और आपके साथ ना इसका एक टेलीपैथिकली कनेक्शन भी बना हुआ है बहुत अच्छे से। आप दोनों एक दूसरे की एनर्जी फील कर सकते हो। टावर आया हुआ है गाइस आपके इस कनेक्शन में, या आ सकता है फैमिली की वजह से। लेकिन डोंट वरी, जो चीज़ें होनी है वो होगी, लेकिन आप मैनिफेस्ट करेंगे तो हो सकता है चीज़ें ठीक हो जाए। ये करंट चैलेंज हो सकता है कि पेरेंट्स एग्री ना हो कुछ के केस में, और कुछ के केस में तो गाइज ये आपके पास आ रहे हैं, अब आपको मैसेज कर रहे हैं, कॉल कर रहे हैं, और आपसे थोड़ी बहुत नोकझोंक करके अपनी चीज़ें ठीक भी कर रहे हैं, ऐसा भी मैं यहाँ पर देख रही हूँ। और देख लेती हूँ मैं, और मुझे क्या पता चलेगा क्या होने वाला है नेक्स्ट।
अवेयरनेस, मैजिशियन का ही कार्ड आ गया फिर से। सफरिंग इन साइलेंस। हो सकता है गाइस कुछ टाइम तक, एक थोड़े समय के लिए ना आपको थोड़ा सफ़र करना पड़ सकता है, क्योंकि आप दोनों को ना कुछ मैनिफेस्ट करना है अभी। मैनिफेस्ट का ना, क्योंकि दो बार कार्ड आ गया, आपको थोड़ी अवेयरनेस और पता करनी है, बैलेंस लाना है लाइफ में, अपने career पर ज़्यादा काम करना है। दोनों ही ना अभी किसी ना किसी डर में फंसे हुए हैं आप। फैमिली का डर हो सकता है, career में इम्प्रूवमेंट नहीं हो रहा है, ये भी हो सकता है। आपको काम करना है, पर होप रखिए, डिवाइन कह रहे हैं आपसे, होप रखकर ही काम कीजिए सारे, सब कुछ ठीक हो जाएगा अपने टाइमिंग पर। ओके, अपने पैशन को फॉलो कीजिए आप दोनों अभी। अगर आपके आपके पार्टनर से बात होती है तो आप, आप भी उनको यही बोलिए कि अपने पैशन को फॉलो करें, अपनी लाइफ में इक्वल बैलेंस लेकर आएँ, ताकि आप अपने डिसीजन ले सकें और अपने बड़ों के सामने अपनी बात रख सकें। क्योंकि आगे चलकर हो सकता है फैमिली इश्यूज आ जाएं इस कनेक्शन में, अगर अभी नहीं है तो। अगर आपके पेरेंट, आपके जो पार्टनर हैं उन्होंने अभी तक अपने पेरेंट्स को आपके बारे में नहीं बताया और कास्ट इश्यूज़ वगैरह वगैरह यहाँ हैं, तो आगे चलकर थोड़े इश्यूज़ आ सकते हैं। तो ये इशू कैसे ख़त्म होंगे? जब आप अपने पैशन को फॉलो करके अपनी लाइफ में प्रॉस्पेरिटी लेकर आएंगे, फिर कोई आपको मना नहीं कर सकता। ये होप तो है यहाँ पर आपका कनेक्शन ठीक होने में। अगर आपको लगता है अभी आपके दिल के अंदर घबराहट है और आपको लगता है कि आगे चल के मुझे ऐसी पर्टिकुलर प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है, तो आप अपने पैशन को ही फॉलो कीजिए। जितना ज़्यादा आप तरक्की करेंगे तो आप, आपका कास्ट वगैरह सब इंसान सब भूल जाएंगे, क्या कास्ट है, क्या है, क्या नहीं है, क्योंकि आप इंडिपेंडेंट हो गए, आप स्टेबल हो गए अपनी लाइफ में, तो आप अप, अप, अपनी बात रख पाओगे बड़ों के सामने। क्योंकि आगे चलकर टावर मूवमेंट आते हुए दिख रहा है गाइज, और अभी भी है आपके पार्टनर की लाइफ में है, लेकिन आगे चलकर आपकी लाइफ में भी आ सकता है। तो इसके लिए प्रिपेयर हो जाओ अच्छे से और अपने पैशन को फॉलो करो। अभी जो भी करंट चैलेंजेस अभी आए हुए हैं ये रिजॉल्व हो जाने हैं आगे जाकर, अगर आप अपना इनर वर्क अच्छे से कर लेते हैं तो। ठीक है, advice देख लेती हूँ मैं आपके लिए क्या advice आ रही है, क्या डिवाइन आपको गाइड करेंगे, क्या बताएंगे। Let's see. Bring love into the situation. सबसे पहले तो फ्रस्ट्रेट ना होए, सिचुएशन को हैंडल, हैंडल करें बहुत प्यार से, ठीक है। And nothing yet is yet set in stone. कुछ भी तो अभी पत्थर पर लिख नहीं दिया गया है कि पेरेंट्स नहीं मानेंगे तो कभी मानेंगे ही नहीं, पत्थर की लकीर तो नहीं हो गई है ये बात। तो इसलिए काम करो अब अपने ऊपर, सब अच्छा हो जाएगा। क्योंकि अभी आपके कुछ ना कुछ टेस्ट हो ही रहेगा। Is your commitment is being tested. Yes, थोड़ा एडजस्ट करके चलना पड़ सकता है आपको और थोड़ा सा संभल के चलें। कॉन्फिडेंस अपना बिल्कुल बना के रखें क्योंकि यही आपके आपके लिए सक्सेस की की है। तो इसीलिए ना अच्छे से थोड़ा काम कीजिए। आप लोगों की डिमांड है कि मैं इन कार्ड्स को भी यूज़ करूं, तो मैं देख लेती हूँ यहाँ से क्या इन्फॉर्मेशन आती है आप लोगों के लिए। विद इन फ्यू मंथ्स हो सकता है कुछ महीनों के अंदर अंदर आपकी लव लाइफ में जो भी टर्निंग पॉइंट आ रहा है वो फेवर में हो जाए, ठीक है, क्योंकि आप अच्छा अपना काम करेंगे, ठीक है। कुछ के लिए कुछ हफ्तों में भी हो सकता है, विद इन अ फ्यू वीक्स और विद इन अ फ्यू मंथ्स। लेकिन यस, जो भी होना है वो जल्दी ही हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर ना एक्शन के बहुत सारे कार्ड्स थे। आप अपना काम करते रहिए, बाकी सारी कंसर्न सरेंडर कर दीजिए डिवाइन पर, और जो होगा वो बेस्ट होगा, ये मान के आप चलें। अपने पैशन को ज़्यादा फॉलो करें तो जो भी दिक्कतें आ, आगे आएंगी या अभी हैं वो आपके पैशन को फॉलो करने से ही जाएगी, क्योंकि जितना ज़्यादा स्ट्रांग आप, आपकी पर्सनैलिटी होगी, कोई आपको रिजेक्ट नहीं कर सकता, और जो आपका है वो आपको मिलकर ही रहेगा। अपने आप को तैयार करो, अपने आप को रेडी करो, ठीक है। This is your reading. I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट हुई है तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। अभी के लिए बस इतना ही गाइस, बाय, टेक केयर।